दिग्रस तहसील में कोरोना संक्रमण मानो अपनी सारी हदें पार करने पर तुला हुआ है। शुक्रवार को जहां तुपटाकली गांव के एक कोरोना पॉजिटिव मरीज की मौत की खबर सामने आई, तो वहीं आज शाम आरटीपीसीआर टेस्ट के तहत यवतमाल से 20 और रैपिड एंटीजन टेस्ट के जरिए 8 पॉजिटिव रिपोर्ट्स बरामद हुई हैं। ऐसे में एक्टिव पॉजिटिव मरीजों का आंकड़ा एक सौ छियानवे से बढ़कर 224 पर पहुंच गया है, जो कि तहसील वासियों के लिए एक चिंता की बात है। शुक्रवार की शाम को कुल 28 रिपोर्ट्स पॉजिटिव आने से फिर एक बार तहसील के नागरिकों पर कोरोना संक्रमण को लेकर खौफ का साया मंडराता नजर आ रहा है। कोविड केयर के सूत्रों के अनुसार शुक्रवार को हाथ आए पॉजिटिव रिपोर्ट्स में राहाटी गांव से 3, साकरा से 1, पालेश्वर मंदिर परिसर से 7, बौद्धपुरा से 1, जूना दारवा रोड परिसर से 1, कॉलेज नगर से 2, कर्मामयी मंदिर परिसर से 1, बालाजी मंदिर परिसर से 3, मनोरा चौक से 7, बाराबाई मोहल्ला से 2 आदि का समावेश है। मालूम हो कि तहसील में अब तक लगभग 10 मौतें हो चुकी है। धूपटाकली ग्राम में बीते सप्ताह में एक शख्स की मौत हुई थी। इसके बाद दोबारा धूपटाकली के ही एक अन्य शख्स की आज शुक्रवार को मौत की पुष्टि हुई है। ऐसे में शहर सहित ग्रामीण परिसर में कोरोना संक्रमण के बढ़ते प्रादुर्भाव और नागरिकों में कोरोना संक्रमण को लेकर जारी नजरअंदाज रवैया भी उजागर हो रहा है। कोरोना प्रकोप से बचाव के लिए समय रहते दिशा निर्देशों का कठोर पालन, सतर्कता और सावधानी से हम खुद को और अपनों को सुरक्षित रख सकते हैं। इसलिए कोरोना संक्रमण से डरने के बजाय जिम्मेदारी के साथ हमें डब्ल्यू एच ओ तथा सरकार द्वारा जारी नियमों का पालन करना और प्रशासन को सहयोग देना जरूरी है। INBCN news के लिए जुबैर खान की रिपोर्ट।